Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी मॉर्निंग का टाइम है और मैं हूं अपने ससुराल में, जैसे कि आप सबको पता है। सबसे पहले आप सभी को सॉरी बोलना चाहूँगी क्योंकि 2-3 दिन से कोई वीडियोस नहीं आ पा रही है और आप सबके ना कमेंट आ रहे हैं कि दी आप वीडियो कब डालोगे, आपकी वीडियो का बड़ा इंतज़ार है हमें। तो बहुत, क्योंकि मैं कहीं गई थी ना आजकल गाँव आके, तो हम पहुँचे उसके दूसरे दिन मैं चली गई थी अपनी बुआ जी के वहाँ, मतलब मेरे हस्बैंड की बुआ जी हैं जो, उनके बेटे की शादी थी ना, तो हमें वहाँ जाना था, तो हम वहाँ चले गए थे। तो वहाँ जाके फिर होता है ना जब कभी कभार हम जाते हैं और फिर मैं वीडियोस वगैरह एडिटिंग वगैरह करने का ना मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, और उनकी शादी का वीडियो मैंने शूट करा है, वो मैं आपके साथ ना बाद में कभी शेयर करूँगी जब मैं देहरादून जाऊँगी उसके बाद, क्योंकि उसमें छोटी छोटी सी क्लिप्स बहुत सारी ले रखी है और मुझे एडिटिंग करने में उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। और ससुराल में ना इतना फ़ोन लेके बैठे रहो ना तो अच्छा नहीं लगता, तो फिर मैं इसलिए उसको बाद में डालूँगी। और जब हम वहाँ से आ गए थे ना, ये उसके दूसरे दिन मॉर्निंग का टाइम है। यहाँ पे मॉर्निंग में मैं उठ चुकी थी, मम्मी पापा जी और हस्बैंड जी भी सबको लोग उठ चुके थे, बस मेरे बच्चे जो है वो अभी भी सो रहे थे। सबसे पहले यहाँ पे मैंने अपना मुंह वगैरह धोया, मतलब अपना मॉर्निंग का जो भी फ्रेशन अप होने का काम होता है वो करा। उसके बाद जो है मैंने किचन की जहाँ पे हमने अपना इंडक्शन में लगा लेके आए थे ना देहरादून से, वो लगा रखा है, बस वहाँ पे थोड़ा सा सफाई कर दी है। उसके बाद जो है मैंने बना दी थी चाय और हमने अपनी मॉर्निंग वाली चाय इंजॉय करी। तो मेरे ससुराल में ज़्यादातर हम लोग ब्लैक टी ही पीते हैं क्योंकि दूध की ना दुकानें बहुत ज़्यादा दूर हैं। मेरे ससुराल से दुकान तक का ना मतलब 1.5 से 2 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर मान के चलिए, हमें पैदल एकदम चढ़ाई चढ़ के जाना पड़ता है, तब जाकर दुकान आती है। तो फिर इसीलिए, और जो भी दुकानें हैं या फिर जो भी घर हैं वो काफ़ी दूर दूर तक हैं, तो इसीलिए जो है ब्लैक टी ही ज़्यादा बनती है क्योंकि इतने दूर जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है डेली डेली। तो बस चाय वगैरह पी ली है हमने। उसके बाद जो है अब यहाँ पे मॉर्निंग की झाड़ू लगाऊंगी मैं। और गांव में ऐसा होता है ना, क्योंकि यहाँ पे होते हैं मिट्टी के घर, तो जितना आप झाड़ू पोछा तो नहीं होता यहाँ पे, झाड़ू डस्टिंग कर लो सब कम पड़ता है क्योंकि धूल बहुत ज़्यादा उड़ती है। तो जी देखिए यहाँ पे चाय वगैरह पीने के बाद घर की साफ़ सफाई करके मैं आ चुकी हूँ, मम्मी जी के साथ जा रही हूँ घास काटने। तो जब से मैं घर आई हूँ 2-3 से 4 दिन तो हमें शादी में ही हो गए थे। तो फिर उसके बाद ना घर पे आए और मुझे घास काटना बहुत ज़्यादा पसंद है। जब हम छोटे थे, जब हम पढ़ाई वगैरह करते थे मतलब, तब जो है मम्मी भी मेरी जो मम्मी मतलब मायके में मम्मी ने भी ना भैंस वगैरह रखी हुई थी।
तो हमें घास वगैरह काटना बहुत अच्छे से आता है और अच्छा भी लगता है मुझे घास काटना। और घास जंगल में इतनी बड़ी बड़ी हो रखी है ना, आप देख सकते हैं बहुत बड़ी बड़ी सी घास हो रखी है और घास को काटने में मुझे बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पे मम्मी जी जा रही थी, वो तो मुझे मना बोल रही थी, मना कि मतलब तू घर पे रह ले, नाश्ता वगैरह बना देना, तब तक मैं घास काट के ले आती हूँ। तो फिर नाश्ता वगैरह का काम आज इतना कुछ खास था नहीं, सब्जी रोटी वगैरह बनानी पड़ती है ना, तो कल रात की सब्जी भी बची हुई थी और सॉरी रोटियां बची हुई थी। तो मैंने सोचा क्यों ना सबके लिए मैं प्याज टमाटर वगैरह डाल के ना मैगी बना दूँ, थोड़ा सा ग्रेवी वाली जो बनती है उसमें जो है रोटी भी खा सकते हैं, रोटियां अच्छी भी लगती हैं। कल रात को हमने आलू की सब्जी बनाई थी तो सब्जी भी बची हुई थी, तो उससे हमारा जो है नाश्ता हो जाएगा। तो बस इसलिए मैं आ गई थी घास काटने। और देखिए यहाँ पे बस इतनी स्पीड में मैं काट रही हूँ जल्दी जल्दी से घास। तो मम्मी जी और मैं दोनों मिलके जब काट लेंगे ना, ढेर सारी घास हो जाएगी। तो जो है हमारी भैंस के लिए घास की कमी ना हो, इसलिए बस मैं आ गई थी घास काटने। और मम्मी जी जब घर पे रहती हैं ना अकेले, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा काम होते हैं, मार्केट वगैरह का भी देखना होता है, घर के काम सारे देखने होते हैं, किचन से लेकर गाय भैंस जो भी होते हैं जानवर हमने पाले हुए हैं उनका काम हो गया, और दुकान का काम, इतनी दूर हमारी दुकानें हैं तो डेली का डेली ना बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। तो इसलिए बस थोड़ा बहुत जब हम घर पर आते हैं तो जितना हमसे हो सके तो मत कोशिश करती हूँ मैं कि उनको आराम दूँ और मैं जो है उनको ज़्यादा काम ना करने दूँ। तो देखिए यहाँ पे हमने घास काटी, कम से कम हमें आधा पौना घंटा हो गया होगा आए हुए। और हस्बैंड जी के और मेरे ससुर जी के बार बार कॉल आ रहे थे कि घर आ जाओ, अब काफ़ी देर हो गई है। तो बस घास लेके, खूब सारी घास लेके हम आ गए हैं। और यहाँ पे देखिए घास लेके आए मैं, हमारी जो ये भैंस है तो इसके लिए घास लेके आए थे। और ये ना हमें अपने सामने जो है आने नहीं दे रही है, बिल्कुल मारने के लिए आ रही है। पर मैं इतना डरती नहीं हूँ क्योंकि बचपन से हमने गाय भैंस वगैरह पाली हुई है ना, तो हमें हैबिट है, मतलब उनसे इतना ज़्यादा डर हमें नहीं लगता है। उसको घास लेके आई थी मैं, तो मेरी बेटी ने जो है उसको घास दे दी है, मैंने भी दी थी थोड़ा सा। और जब तक हम घर आए मेरे बच्चे भी उठ चुके थे और हस्बैंड ने ना मेरे आने से पहले ही मैगी बना दी थी। बस मेरा काम था फिर रोटियों, जो घी लगा के रोटियां रखी हुई थी, रात की ही रोटियां थी, तो बस हमने उनको गर्म करा मैंने जल्दी से, सबने नाश्ता वगैरह कर लिया है। और यहाँ पे नाश्ते के बर्तन थे, इनको मैं वॉश कर रही हूँ। और किचन में जो है नाश्ते के बाद वाली जो हमारी चाय होती है ना, वो मैं चढ़ा के आ गई थी। जब तक मेरे बर्तन धुलेंगे इतनी देर में मेरी चाय बनके हो जाएगी तैयार। जो भी लोग शहरों में रहते हैं ना, उन सबको गांव आना बहुत ज़्यादा पसंद है। और गांव की लाइफ ना हर किसी को अच्छी लगती है, पर गांव की लाइफ जितनी अच्छी लगती है ना, उससे कई ज़्यादा टफ होती है। यहाँ की लाइफ बहुत ज़्यादा टफ है सच में।
शहरों में हम लोग रहते हैं, मॉर्निंग में हम ना कोशिश करते हैं कि बस धूप निकलने से पहले हम अपने सारे काम ख़त्म करके अपने घर में आराम से बैठे रहें। पर यहाँ पे तो बस उजाला हुआ तो आप ये सोचो कि मतलब आपको जब थोड़ा सा दिन में रात को जब भी रेस्ट करना होता है, या तो आप रात को सोने के लिए ही अंदर जाते हैं या फिर दिन में लंच के बाद थोड़ा बहुत आपने रेस्ट कर लिया तो आधा घंटा एक घंटा बस, उसके अलावा आपको घर में घुसने का ना टाइम नहीं मिलता। घर में इतने सारे काम हो जाते हैं। जो लोग जानवर वगैरह पालते हैं ना उनके तो बहुत ज़्यादा काम होते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है। और मेरे ससुराल में ना पानी वगैरह की भी काफ़ी प्रॉब्लम है, यहाँ से पानी भी यहाँ पे ना थोड़ा दूर से लाना पड़ता है, तो इस वजह से बस कितने चक्कर तो मेरी मम्मी जी हमारी उनकी जो है पानी लेने में ही लग जाते हैं। और मैं जब भी गांव आती हूँ ना वो मुझे पानी वगैरह लेने भी कम जाने देते हैं कि नहीं तू घर के काम कर, हम ले आएंगे करके। पर इस बार जब से हम आए हैं ना तो ये नल लगा रखा है, आप देख रहे होंगे घर पे, तो कल रात से इस पर कंटिन्यू पानी आ ही रहा है। इतना तेज़ तो नहीं आता, हल्का फुल्का आता है, पर हाँ इतना है कि अपना पर्सनल नल है, किसी के साथ वो नहीं है कर कि हाँ उसको भी भरना है या फिर इसको भी भरना है, तो अपना पर्सनल है तो बस एक फैमिली के लिए इनफ हो जाता है पानी। तो यहाँ पे देखिए पानी का पाइप लगा रखा था वॉशरूम की तरफ को। यहाँ पे मैं कपड़े लेके आई थी, गंदे थे जो शादी के थे, तो आधे कपड़े तो मैं बुआ जी के घर से ही धो के ले आई थी, क्योंकि वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा मतलब 24 घंटे वहाँ पे पानी रहता है, तो पानी की कोई दिक्कत वहाँ नहीं थी। तो मैं आधे आधे कपड़े ना वहीं से धो के ले आई थी, ताकि मुझे घर पे जाके मुझे पता था कि मेरे ससुराल में पानी की प्रॉब्लम है। तो फिर बच्चों के भी कपड़े ना मैं गिने चुने ही लेके आई हूँ, क्योंकि चढ़ाई चढ़नी पड़ती है मेरे ससुराल आने के लिए, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो इसलिए मैं जब भी देहरादून से आती हूँ ना तो कपड़े हिसाब से ही लाती हूँ, क्योंकि सामान अगर बहुत ज़्यादा हो जाता है ना तो उसको ले जाने में, ऊपर लाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो बस इसलिए मैंने सारे कपड़े धो दिए हैं। और देखिए धूप इतनी तेज़ आई हुई है ना, पर मौसम ना काफ़ी अच्छा है गांव का, गर्मी बिल्कुल भी नहीं है, बहुत अच्छा मौसम है, ठंडी ठंडी हवा। मेरा ससुराल ना एकदम टॉप में है, तो यहाँ पे हवा काफ़ी अच्छी चलती है, तो गर्मी का इतना एहसास नहीं होता है। और देखिए सारे कपड़े धुल चुके हैं। जब तक सारे कपड़े वगैरह धुले इतनी देर में जो है लंच का ही टाइम हो गया था, क्योंकि मेरे ससुराल वाले ना लंच, मम्मी पापा मतलब लंच बहुत जल्दी कर लेते हैं। गांव में ज़्यादातर लोग ना 12 12:30 बजे तक जो है लंच भी अपना फिनिश कर लेते हैं, क्योंकि मॉर्निंग में 4:30-5 बजे से उठ जाते हैं। उसके बाद जो है 7:30-8 बजे तक उनका नाश्ता हो जाता है, तो फिर 12-1 बजे तक उनका जो है लंच हो जाता है। तो बस आजकल मैं भी मॉर्निंग में 5 बजे उठ के मम्मी जी के साथ लग जाती हूँ, जो भी छोटे मोटे से काम होते हैं उनमें। और यहाँ पे देखिए कपड़े वगैरह मैंने सुखा दिए हैं। यहाँ पे अब आ गई है बारी लंच बनाने की।
लंच में जो है सब्जी वगैरह तो हस्बैंड ही बनाएंगे, बस मुझे चॉपिंग करनी थी क्योंकि हस्बैंड भी ना मेरे बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा केयरिंग है, पूरी हेल्प करते हैं। ऐसा नहीं है कि गांव में आके मुझे ही सारे काम करने हैं, हस्बैंड भी ना अपनी तरफ से पूरी हेल्प कर देते हैं जितना उनसे हो पाता है ना। तो यहाँ पे देखिए मुझे मसाले पीसने हैं, तो मसाले गांव में तो सिलबट्टे में ही पीसे जाते हैं, मिक्सी वगैरह यहाँ पे यूज़ नहीं होती है। रखी हो ना चाहे, हमने तो वैसे नहीं रखी है, पर जिसने रखी भी होती है ना वो लोग यूज़ नहीं करते, क्योंकि गांव के लोगों को बस सिलबट्टे वगैरह की ही हैबिट्स हैं। तो बस ये सारी चीज़ें गांव में इसी तरीके से ही अच्छी लगती हैं, कोई मिक्सी वगैरह मशीन वाली चीज़ें यूज़ करना गांव वाले लोग पसंद नहीं करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने मसाले सारे रख दिए हैं, तो मिर्च वगैरह और मिर्च, लहसुन वगैरह, धनिया, तो कोई भी चीज़ ना हमारे यहाँ पे मिर्ची हो चाहे धनिया हो या फिर जीरा वगैरह जो भी हो, सारे पाउडर जो भी आते हैं ना वो हम पाउडर वाले यूज़ नहीं करते हैं, सारे मसाले पीस के ही यूज़ करते हैं। और मसाले पीस के बनाओ ना सब्जी, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने मसाले वगैरह पीस के दे दिए हैं हस्बैंड को, और प्याज वगैरह की चॉपिंग तो हस्बैंड ने कर ली थी। गाँव में आके ना बस यही थोड़ा सा मुझे लगता है चूल्हे में खाना बनाना बिल्कुल भी, मतलब बाहर बनाओ तो तब तो ठीक है, पर अगर किचन में आप बनाते हो ना अंदर, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा धुआं लगता है, बहुत ज़्यादा <laughs> दिक्कत हो जाती है। पर बाहर बनाने में सही रहता है क्योंकि पापा जी ने यहाँ पे ना खाना बनाने के लिए एक छपरी टाइप में ओढ़ रखी है, तो यहाँ पे जैसे धूप हो चाहे बारिश हो तो आप भीग नहीं सकते हैं, बहुत प्यार से आराम से आप अपना काम कर सकते हो, ना तो आपको धूप लगेगी ना तो बरसात में आप भीगोगे। तो यहाँ पे बाहर के साइड खाना बनाना मुझे अच्छा लगता है। यहाँ पे जो है हवाएं भी काफ़ी अच्छी चलती हैं। तो एक साइड हस्बैंड जो है सब्जी बना रहे हैं, दूसरी साइड कढ़ी भी बनानी थी। कढ़ी जो है मैंने इंडक्शन में चढ़ा दी थी और गैस पे चढ़ा दिए थे चावल। यहाँ पे मेरे बच्चों को ना गांव में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बिट्टू को तो बहुत मज़ा आता है गांव में। तो वो अपने कलर वगैरह लेके ना मुर्गियों के साथ बैठी हुई है क्योंकि उसको मुर्गियाँ बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस मुर्गियों से ना वो बातें करती रहती है, साथ साथ में अपनी ड्राइंग वगैरह के सामान भी वो देहरादून से ही ले आई थी, तो वो भी अपना भी इंजॉय बच्चे कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने चावल चढ़ा दिए थे, बीच बीच में इनको भी मैं चेक करती रहूँगी ताकि चावल हमारे जले ना। और जो है इसी के साथ ही अपनी आज की वीडियो को भी मैं यहीं पे एंड करूँगी। I hope आप सभी को मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.